और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूँ हमारी माताओं बेहनों बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का अक्रोश है जन सामाने का अक्रोश है इस अक्रोश को मैं महसूस कर रहा हूँ पहला उपर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षे सी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौने में कहीं पढ़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्था होता कि ऐसा पांप करने वालों को भी दर पैदा हो कि ये पांप करने की साहलत यह होती है कि फांसी पर लटगना पड़ता है जीते वर्षों में विमेन लेट डेवलोप्मेंट मोडल पर हमने काम किया है इनोवेशन हो एंप्लोईमेंट हो एंट्रेप्रिनेर्शिप हो हार सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं महेलाओं सिर्फ भागी जारी बढ़ा रही यईसा नहीं महेलाओं नेतर दे रही है आज अनेक्षेत्रों में आज हमारे रक्षा खेता में देखे हमारे एरफार्स हो हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस शेक्टर हो आज हमारी महिलाओं का हम दम खम देख रहें देश के लिए लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती है और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्ट करना चाहता हूँ एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा हमारी माताओ बेहनों बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का अक्रोष है जन सामाने का अक्रोष है इस आक्रोष को मैं महसूस कर रहा हूँ कि इसको देश को समाज को हमारी राज्य सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद्ध अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षची कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलाकार की महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में चाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षची सी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौने में कहीं पड़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा होता कि ऐसा पाप करने वालों को भी दर पैदा हो कि ये पाप करने की साहलत ये होती है कि फांसी पर लगना पड़ता है